Hello guys, welcome back to your favorite automobile channel Vroomlog आज हमारे सामने है newly launched Tata Safari और इस color में देखे ये कितनी जबरदस लग दी है कितनी शांदार लग दी है, gold color है ये इसका सो करते हैं जल्दी से एक walk around जानते हैं इसमें क्या-क्या features आते हैं तो अगर मैं आपको front दिखा हूँ सबसे पहले तो front में एकदम refreshing new grill देखने को मिलती है इसमें बीच में आपको यहाँ पर Tata का logo देखने को मिल जाता है नीचे 360 के लिए यहाँ पर camera देखने को मिल जाता है और यह देखे कुछ यहाँ पर यह अलग सी scattering सी आपको grill देखने को मिलती है काफी unique लग रही है, काफी अच्छी लग रही है यह वाली यहाँ पर आपको connected DRL अब देखने को मिल जाते हैं काफी अच्छे लगते हैं यह जब जलते हैं अगर अगर अप मैं नीचे चलू तो यहाँ पर आपको number plate के साथ-साथ नीचे यहाँ पर ADAS का यहाँ पर आपको section मिल जाता है यह नीचे अलग एक और grill यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है यहाँ पर आपको two point में front parking sensors भी देखने को मिल जाते हैं गाडी में features बहुत सारे हैं यहाँ पर आपको यह 360 पार्किंग के लिए camera दिया गया है अब अगर मैं इसका lighting section दिखा हूं तो यहाँ पर आपको LED DRL देखने को मिल जाते हैं जो connected है उसके साथ-साथ यहाँ पर आपको LED projector headlamp देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर आपको यह देखिए black एक पूरी line मिलती है नीचे skid plates में जो आपको यह silver देखने को मिल जाती है skid plates में है इस पर भी आपको design देखने को मिलता है यह देखिए तो company ने design में कोई कमी नहीं छोड़ी है जो इसका competition है उससे टकराने के लिए इसमें बहुत सारे elements सब गारी में दे दिये गए है नए नए जो है और यहाँ पर भी यह देखिए यह भी element है यहाँ पर design के लिए ही दिया हुआ है यहाँ पर कुछ नहीं है लेकिन यह design में काफी अच्छा लग रहा है यह events की तरह यह लग रहा है लेकिन फंक्शनल नहीं है यहीं पर आके बंद हो जाते है अब अगर इसके side profile की बात करें तो side profile में आपको दिखा देता हूँ इसकी side profile देखिए side profile से इतना ज्यादा कुछ पहले से चेंज नहीं है जो चेंज है भी मैं वह आपको दिखा दूँगा पहले आप यह इसकी side profile देख दीजिए अब side profile में जो जो changes है वो मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले इसका जो alloy का design है वो चेंज है और जो tire size है वो चेंज है अब मैं आपको size दिखा दिखा दिता हूँ size है इसका 245 55 और 19 अब इसमें 19 इंचिस के massive आपको alloy wheel देखने को मिल जाते हैं और यह आपको diamond cut alloy देखने को मिलते हैं यह भी dual tone में देखने को मिल रहे हैं और चारो tires में आपको disc brakes देखने को मिल जाते हैं वो पहले ही था side में यहाँ एक unique चीज है जो आपने compass और Jeep की गाड़ियों में देखा हुआ यहाँ पर यह नाम लिखा हुआ है यह जीप अपनी गाड़ियों में देती थी अब यह safari में भी है और harrier में भी है यह कापी अच्छा लग रहा है इसमें यह जो side में लिखा हुआ है अब अगर पर आपको यहाँ पर रूफ रेल्स में देखने को मिल जाता है यहाँ पर आपको door handles पर request sensor देखने को मिल जाता है और यह दोनों साइड नीचे आपको black body cladding भी देखने को इसमें मिल जाती है cut and creases भी दी गई है काड़ी में यहाँ पर आपको एग एक cut and crease देखने को मिलती है और यह side में भी आपको मिलती है यह काफी बड़ी है पहले भी थी और काफी अच्छी लगती है aesthetic इसका पूरा look बनाती है पीछे आपको LED इसमें आपको connected tail lamps मिलते हैं वो जब पीछे जाएं अब यहाँ पर जो टाटा अपना 50 lakh cars का celebration भी कर रहा है टाटा नेक्सों में भी यह दिखता है और यह safari and harrier में भी दिखता है यह कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पर आपको क्रोम treatment दिया गया है यहाँ पर आपको diesel pillar cap देखने को मिलती है डीजल है पेट्रोलिक की लुक है वो काफी जबरदस्त है अब अगर पीछे चलें तो पीछे देखते हैं इसकी looks कैसी है पीछे stand out करने वाला इसमें फीचर है जो इसकी connected lights है बहुत शांदार लगती है ऊपर यहाँ पर आपको sharpie antenna देखने को मिल जाता है और पीछे की अगर मैं आपको लुक देखने को मिल जाता है और यह 360 camera का भी काम करता है नीचे आपको बड़ा सा safari लिखा हुआ देखने को मिल जाता है लेकिन पीछे मुझे एक चीज की जो कमी लगी थोड़ी सी कमी लग रही है मुझे वह है टूपॉइंट ही है इसमें reverse parking sensors के और नीचे वही जो front में design था skid plates का silver skid plates का वो यहां भी carry हो रहा है और यह जो safari लिख रहा है काफी अच्छा लग रहा है यह नए नए इसमें unique touches देखने को मिल रहे हैं काफी अच्छे लग रहे हैं वही local for local जो टाटा के initiative है और टाटा की हर गाड़ी में आपको कुछ ना कुछ ऐसे देखने को मिल जाता है इसमें लॉयन है और यह लॉयन की पूरी family इसमें देखने को मिल जाती है अब अगर यहां पर मैं features की बात करूं तो यह आपको तो नहीं है यह क्योंकि एक्टर में ही आया था और अब यह सफारी में भी आ गया है तो इस कॉंपटिशन की जो गाड़ियां है काफी जादा फीजर के साथ आ रही है अब अगर मैं पीछे की बात करें तो यहां पे तीनों जो सीट्स हैं उसको अगर फोल्ड ना करें तो इत इसमें दिया है यह बहुत ही शांदार चीज है बहुत ही जबर्दस चीज है अगर मैं इसमें बूट स्पेस की बात करूँ तो यह जो सीट्स है अगर हम इनको फोल्ड करें तो यहां पे इसका फोल्ड करने का आपको मिलता है आपको यह ऐसे करना है और यह सीट आगे चली जाएगी अब इसका बूर्ट स्पेस के बात करूँ तो ओल्मोस 425 लीटर्स का इसमें बूर्ट स्पेस देखने को मिलता है अगर इसकी पिछली सीट्स फोल्ड हो जाए जो काफी डिसेंट है इतनी बड़ी गाड़ी के लिए यहां पर भी आपको स्पीकर्स देखने को मिलते है पिछे भी आपको दोनों पैसेंजर्स के लिए सीट बैल्स देखने को मिल जाती है और यहां भी आपको एर बैक्स देखने को मिलते हैं चाटा की गाड़ी आपको पता ही है कितनी जादा सेफ मानी जाती है और यह तो अब सर्टिफाई हो गई है कि यह दोनों गाड़िय उपर मैं आपको बताई दिया शाक्विन एंडीना मिलता है यह इसका थोड़ा सा पीछे का एक बार आप लुक देख लीजिए यहां पर आपको कटन क्रीज देखने को मिलती है यहां पर भी मिलती है और जो नीचे आप देखने भी वह वाली वह देखिए और यह आगे सफार यहांपर आपको रिरर रिफ्लेक्टर देखने को मिलते हैं और जो गुर्फ लाइटियों में आता है अब अगर अंदर चलें तो अदर псих कीज देखने मिलती है सबसे पहले यहां पर आपको soft touch material दिया गया है यह पूरा soft touch material है यह जो beige and brown color जो off white and brown color इसमें dual tone interior है वो काफी शांदार लग रहे हैं यहां पर आपको यह देखिए यह भी treatment दिया गया है यह ब्राउन है चोकलेट है आप इसको जो भी color का हो यहां पर आपको यह treatment पूरा दिया गया है काफी अच्छा लग रहा है यह देखिए silver finish में यह दिया गया है अंदर luxury का पूरा ध्यान दिया हुआ है चारो power window के यहां control आपको देखने को मिल जाते हैं यहां पर आपको एक bottle holder भी देखने को मिल जाता है sound quality बहुत ही जबर्दस होने वाली है इसकी और यहां पर आपको ORVM के सारे control देखने को मिल जाते हैं अब अगर मैं अंदर इसके सारे features आपको दिखा हूँ तो सब से पहले यह देखिए यहां पर आपको wooden texture दिया हुआ है बहुत ही शांदार लग रहा है next level लग रहा है इसके steering की बात करें तो steering इसमें वही आता है जो next zone में भी आपने देखा हुआ है illuminated tata का logo यहां पर देखने को मिल जाता है मैं आपको दिखा भी देता हूँ यह देखिए illuminated यहां पर आपको सारा कुछ मिलता है यह चल गया था तो यहां पर मैं आपको सारी चीज़े दिखा देता हूँ illuminated tata का logo यहां पर देखने को मिल जाता है यहां पर आपको cruise control और a dash के सारे features देखने को मिल जाते हैं बेन, keep assist बगएरा सारे ही features यहां पर आपको देखने को मिल जाते हैं यह सारे cruise control के और a dash के function होगे और इधर आपको bluetooth के volume के call control के music के सारे control सीधर देखने को मिल जाते हैं काफी अच्छा है इसमें hold है leather finish आपको यहां पर steering wheel मिलता है यहां पर आपको यह देखी यह finish मिलता है यह भी काफी शांदार लग रहा है यहां पर आपको airbag की badging भी देखने को मिल जाती है और इसमें आपको paddle shifters भी देखने को मिल जाते हैं जी हाँ अब Tata ने भी अपनी city है अभी आप देख रहे हो यह change हो जाएगा और इसका वेट मोड़न हो गया है और इसमें एक और मोड़ मिलता है रफ रोड भी इसमें देखने को मिल जाता है तो यह तीन इसमें देखने को मिलते हैं मोड तो city drive भी है और शायद एक और होगा तो यह चार मोड से हैं इसमें वेट हो गया रफ हो गया स्नो हो गया और यह यहां पर भी दिखाता रहता है तो काफी ज्यादा फीचर रिच गाड़ी है अब अगर इसमें मैं सीट अजस्मेंट की चीज़े दिखा हूं आपको तो यहां पर यह देखिए अब अगर मैं अंदर आपको नीचे दिखाऊं तो नीचे देखिए यहां पर आपको एक्सलेटर और ब्रेक देखने को मिलते हैं यह काफी यूनीक लग रहा है यह आपने लैंड रोवर एंड जैगवार में देखा होगा ताटा ने वहीं से यह लिया है काफी अच्छा ल और यहां पर आपको यह भी जो गाड़ियों के लिया यहां तरफी यहां पर आपको यह लिए अपने यह टाज होगा ने को मिलना को आशच हो यह यह आप इसमें 3D भी देख सकते हैं, ये देखिए, ये पूरा आ गया, ये शोरूम में अभी गाड़ी खड़ी है, जो बाहर इसमें color है, वो color ये नहीं दिखा रही है, ये अलग color दिखा रही है, अब इसमें आप हर section अलग-अलग देख सकते हो, इधर से आप देख सकते हो, तो ये सारे ही आपको angles दिखा देती है, ये आपने सबसे पहले शायद Land Rover Defender में देखा होगा, अब क्योंकि Land Rover इनी की है, तो इन्हों ने ये शायद ये चीज बहाँ से ले ली है, काफी अच्छी चीज है, ये पूरी गाड़ी को आप देख सकते हो, सारी जगा से आप देख सक करोगे, तो यहां से देखो, अब ये अलग-अलग तूडी में दिखा रहा है, अब ये reverse का दिखा रहा है, अब ये front का दिखा रहा है, ये side का दिखा रहा है, ऐसे ऐसे काफी सारी चीजे इसमें देखने को मिल जाते हैं, यहां भी काफी सारे features आपको देखने को मिल जाते Bluetooth का Pairing देखने को मिल जाता है FM Controls देखने को मिल जाते हैं यहां और भी चीजी है अगर मैं आपको दिखा हूँ तो यह mood light हो गए यह JBL के sound system है और यहां पर इसका पूरा menu दिया हुआ है यहां पर इतने सारे इसमे features देखने को मिल जाते हैं Android Auto मिल जाता है wireless है Apple CarPlay देखने को मिल जाता है Amazon Alexa देखने को मिल जाता है phone setting है काफी सारी काफी feature rich है यह आपको पहले से ही पता है Nexon में भी आपने देखी हुई है and AQI अभी घटाने लग रही है घटाने लग रही है काफी अच्छी चीज़ है यहां पर आपको अपको पूरा ब्राउन यह dashboard देखने को मिल जाता है उपर एक वाँ साइज speaker देखने को मिल जाता है auto dimming आपको IRVM देखने को मिल जाता है यहां पर आपको passenger airbags है वो ओन अन ओफ का देखने को मिल जाता है वो मैं आपको दिखाऊंगा कहां से ओन अन ओफ यह हो सकता है यहां पर यह पूरा ADAS का ब्लोक है उपर ADAS का देखने को मिलता है आपको सामने मैं दिखाऊंगा आपको यह इसका सनुरूफ का कंड्रोल है क्या हो रहा है टीपीमस मॉल फंक्षन की यह हमें अभी जानकारी दे रहा है हम इसको कर देते हैं वरना यह बोलता जाएगा के आपके पर आपको एश इवेंट मिलते हैं प्यानो ब्लैक फिनिश यहां पर आपको देखने को मिलती और यह देख मेटीरेल पूरा लेदर देखने को मिलता है मैं आपको sunroof दिखा रहा था तो ये इसका sunroof slider है आप एक बार इसको slide करोगे तो ये पूरा curtain जो है इसका ये open हो जाएगा और अगर आप दोबारा भी इसको push करोगे तो ये पूरा sunroof आपके लिए खुल जाएगा और काफी बड़ा sunroof है अब अगर ही मैं यहां के ऊपर क को यहां पे कोई भी आपको mirror यह light नहीं मिलती है यह थोड़ा सा मेरे लिए शोकिंग है 25-30 लाक की एक गाड़ी है और यह top model है जिसमें अभी मैं बैठा हुआ हूँ लेकिन इसमें आपको यहां पर mirror नहीं दिया गया है शायद Tata की अपनी अलग policy होगी जिसके बज़े से लेकिनों नहीं दिया है यहां पर मैं आपको दिखाऊ हूँ तो यहां पर आपको mirror मिल जाता है with light आपको airbag की देखने को मिल जाती है यहां पर आपको सारे जो cabin lights है उसका control देखने को मिल जाता है और यहां पर आपको e-co-mode भी इसमें ने को मिलता है तो overall अगर count किये यह साथ तो इसमें mode है ही, अब मैं इसकी key भी आपको दिखा देता हूँ, कि इसकी ऐसी कुछ हमें मिलती है, यहाँ पे door lock, unlock का feature देखने को मिल जाता है, बूट opener मिल जाता है, यहाँ पे आपको twin cup holders देखने को मिलते हैं, यहाँ भी काफी अच्छे inserts दिये गए हैं, यह देख and luxury look दे रहे हैं, अब अगर मैं इसकी बात करूँ, तो यहाँ पे आपको front arm rest देखने को मिल जाता है, इसके अंदर अगर मैं features की बात करूँ, यहाँ पे आपको 12 board का socket भी देखने को मिल जाता है, USB type C का charging socket भी देखने को मिल जाता है, यह बहुत कमाल की चीज़ है, जब मैं इसको लेके चलोगे, तो आपके जो road presence होगी, बहुत शांदार होने वाली है, head turner यह obviously गाड़ी होने वाली है, and AQI यह देखे लगातार कम करते जारी है, 162 था, अब यह 81 हो चुका है, तो अब चलते हैं पीछे, और हाँ एक चीज़ मैं और दिखा देता हूँ, यहाँ प यहाँ पर आपको curtain airbag देखने को मिल जाते हैं, safe तो यह गाड़ी बहुत है, आपको पता ही है, अब इसको करते हैं off, और चलते हैं पीछे, पीछे देखते हैं गाड़ी में इस company ने क्या के दिया हूँ, और एक चीज़ मुझे और दीखिए है, मैं वह आपको दिखा देता है, काफी जबरदस लग रहा है, और यह शायद ambient lighting ही है इसकी, काफी अची लग रही है, तो चलते हैं पीछे, पीछे देखते हैं company ने क्या क्या दिया है, आप अराम से उतर सबते हो, ऐसी कोई इसमें, जादा यह उची नहीं है यहाँ से, तो काफी अच्छा है, यहाँ प पूरा वही आपको design language यहाँ पर देखने को मिलती है, soft touch material मिलता है, silver finish में यह चीजे मिलती है, door handle देखने को यहाँ पर मिल जाता है, यह आपको power window को, यह थोड़े मुझे cheap quality के लग रहे हैं इसमें, ताटा नेक्सोन वाली है, altros वाली quality के हैं, 30 लाट की गाड़ी है, शाय पर आपको अलग से जगहा दी गई है, यहाँ पर आपको rear race events देखने को मिल जाते हैं, and overall अब दोर की बात हो गई, अब चलते हैं अंदर, और देखते हैं इसमें क्या-क्या है, so, first and foremost, सबसे पहले इसका front जो पूरा dashboard है, वो देखिए, कितना शांदार लग रहा है, कितना लग रहा है, पूरी जो जितनी भी चीज़े हैं, इसमें यह जो combination है, colors का, इसमें wooden texture दिया हुआ है, soft touch material दिया हुआ है, काफी अच्छी सारी चीज़े, इसको एक appealing बना रही है, अब मैं अगर पीछे की बाग करूँ, तो पीछे आपको यहाँ पे door handle देखने को मिल जाता है एक hook भी देखने को मिल जाता है, यहाँ पे आपको इसकी lights देखने को मिल जाती है, same for this side, यहाँ पे भी आपको light देखने को मिल जाती है, door handle and this, and इसका sunroof देखिए, पीछे की पूरी seat आपको sunroof से cover देखने को मिलेगी, काफी बड़ा sunroof है, काफी मजा आने वाला है, क्योंकि यहाँ पे rear race events दोनों side है, तो यहाँ पे जगह जो बचे, यहाँ पे आप अपना phone आराम से रख सकते हो, काफी जगह है, और अब जो मैं चीज कह रहा था है, कि यह जो चीज है, काफी मस्ट चीज है, आप मैं दिखाता हूँ, अब हो सकता है, यहाँ पे कोई इनस इसका यह adjust करने के लिए है, पीछे यहाँ पे आपको दोनों ही seats में magazine holder देखने को मिल जाते हैं, यह मैंने आपको बताई दिया, बाकि ऐसा कुछ पीछे नहीं है, हाँ यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ आपको twin cup holders देखने को मिल जाते हैं, center armrest में, पीछे जो इसके competition की गाड़ी थी, वो काफी आगे थी, तो अब गाड़ी में Tata ने भर भर के features दे हैं, पीछे आपको seats दो और मिल जाती है, उन पे भी हम जाके देखेंगे बाहर निकल के, बाकि overall यहाँ सारी चीज़े हो गई है, यहाँ पे आपको दो ही seatbelts मिलती है, तीसरी नह नहीं थी, तो थोड़ा सा इसको adjust करना पड़ा, जो इसका leg room है, वो थोड़ा decent enough है, under thigh support भी इसका decent है, मुझे इतना खास कुछ लगा नहीं, और इससे better मुझे XUV7OO में लगा था, और जो इसका head room है, वो काफी अच्छा है, काफी इसमें space है, उपर, तो उसमें कोई कमी न gate खोलना है, यहां पर आपको यह, और हां मैं एक चीज आपको और बता दू, यहां पर आपको reclining angle मिला हुआ है, यह देखिए, यह normal है, यह normal angle है, यहां पर आपको यह देखिए, थोड़ी से reclining seat है, तो यहां पर यह reclining हुई हुई है, तो थोड़ा सा आपको reclining angle भी देखन को मिल जाता है comfort के लिए अब अगर आपको पीछे जाना है तो यह सिर्फ आपको ऊपर करना है और यह पूरी सीट अपने आप कितनी easily यह फोल्ड हो गई है एक बार मैं आपको और दिखा देता हूँ कितनी आराम से हो गई है आपके लिए यहां का पूरा रास्ता बन गया है अब अगर आप rear row में जाएंगे तो देखते हैं गाडी में कितना ज़्यादा space आपको देखने को मिल जाता है और पीछे आपको क्या-क्या features देखने को मिलते हैं कमपनी में क्या-क्या features में दिये हैं सबसे पहले अगर मैं अब इसके space की बात करूं तो मैं six feet से ज़्यादा लंबा हूं और आप देख सकते हैं यह इसका leg room है वो बस मैं बैठा ही हुआ हूं ज़्यादा लंबा मैं सफर नहीं कर सकता है इसमें थोड़ा comfort थोड़ा सा कम है और under the support तो बिल्कुल नहीं है आप देख सकते हो तो पीछे की जो seats है वो baby seats है यहां पर आपको rear AC vents देखने को मिल जाते हैं यहां पर भी आपको usb-c and usb-a दोनों charging option देखने को मिल जाते हैं bottle holder यहां पर आपको देखने को मिल जाता है और यहां आपको यह देखिए phone लगने का अलग से compartment दिया हुआ है यहां भी JBL के आपको speaker देखने को मिलते हैं जो मै तो जो 6 feet से जादा लंबे लोग है या 6 feet के भी हैं वो इसमें शायद यहां पर fit ना हो पाए हाँ 5 feet के 5 feet 7 inch के आराम से आएंगे यहां पर आपको AC के controls भी देखने को मिल जाते हैं and overall बस space की यही काहानी है एक decent है यहां पर आपको lamps भी देखने को मिल जाते हैं और overall जो आप इसका पूरा केविन देख सकते हो काफी airy सा feel होता है यहां पर आपको glass मिल जाता है और जो इसका off white color है काफी इसको airy cabin का feel दिलाता है अब चलते हैं बाहर और यह हो गया पूरा इसका cabin केविन आपने पूरा देख लिया है अब करते हैं इसके engine की बात इसमें engine कौन सा मिलत है कि देखते हैं इसका engine इसके इंजन की तरफ चलते हैं तो company ने इसमें engine सेम रखा है और यहां से आप इसका front hood खोल सकते हो यह भी company announce करके बता रही है तो इसमें आपको टू लिटर क्राइट डीजल इंगने को मिलता है और काफी है यह इंसलेशन भी आपको यहां पर करता है यहां पर लिखा भी हुआ है और 350 newton meter का torque produce करता है यह बहुत गाड़ी में आपने देखा हुआ है यह आपको meridian में मिलता है यह आपको Jeep compass में मिलता है harrier में मिलता है safari में मिलता है काफी successful engine है काफी torque engine है काफी responsive है लेजेंडर इंजन है यही safari में लगा हुआ है अब यहां पर जो front wipers आपको देखने को मिलता है यह देखिए aero twin quality के है superior quality के यहां पर आपको यह वाइपर मिलते हैं यहां पर आपको auto rain sensing wipers and ADAS के function के लिए पूरा block दिया हुआ है जो मैं अंदर से दिखा रहा था and overall यह इसकी पूरी looks थी इसके features थे क्या इसमें better चीज है क्या अपने feedback अगर आपको safari या harrier या Tata की कोई भी गाड़ी लेनी है तो मैं मैं delight जनकपुरी Tata शोरूर में हूँ इनकी details मैं description में लिख दूँगा आप call कीजिए यहां पर आईए सारा staff बहुत humble है काफी अच्छा है और आपको एक better deal provide कर आएगा so मिलते हैं आपसे next video में अग आप मुआश ठैपनान का इस बाल में आपको बाल माई भीक आपज़ा है सह जता सेुड़ी माई़ा एधर पाल में लेक रह शोरूरूरूरी यहां अबोश़ को जिर दिकाशपना के अबहां पाल मानマक्की घर आक दो